यह हमारे पास है मिथेनॉल और बोरिक एसीड पॉडर हमने इस बरतन में लिया है प्योर मिथेनॉल और इसमें हमने मिथेनॉल के साथ थोड़ा सा बोरिक एसीड मिलाया है अब हम इन दोनों में आग लगा कर देखेंगे और फ्लेम का कलर देखेंगे यह जो है प्योर मिथेन वह ग्रीन फ्लेम दे रहा है यह जो बोरी केसीड है इसको हम अनाज को कीडों से बचाने के लिए भी उप्योग करते हैं कैराम बोर्ड में भी जो पॉडर यूज के जाता है वो क्या है बोरी केसीड पॉडर है ठीक है दे सकते हैं आप दुनों फ्लेम